आज की रेसिपी है स्ट्रीट स्टाइल पावबाजी बिल्कुल उसी तरीके से जैसे ठेले वाले या फिर रेस्टरॉन वाले बनाते हैं ये तरीका आपने आज तक कभी भी किसी भी वीडियो में नहीं देखा होगा सिर्फ 15 मिन में बनने वाली पावबाजी जैसे ठेले वाले बनाते हैं ऐसे वीडियो को देखकर आप खुश हो जाएंगे और आपके ये बहुत काम आने वाला है तो रेसिपी शुरू करते हैं सबसे पहले सबजिया लेंगे तो सबजियो में हमें लेना है बीट्रूट, आलू, शिमलामिच, फूल गोबी जिसे हमने गरम पानी में दोके रखा है गाजर और मटर साथ में लेना है प्यास और टमाटर तो यहां मेंने दो प्यास लिए हैं और इसके साथ चार टमाटर लेने हैं अब सबसे पहले प्रेशे कुकर में थोड़ा सा तेल एड़ करेगे, इसके साथ अब लेना है प्यास प्यास को हमें हाय फ्लेंपर णोने प्यास लाइड गोल्डेन हो गया है- अब हम इसके अड़ करेंगे लाल मेच और बाबजी मसाला दोनों मसालों को प्यास के साथ अच्छे से मिक्स कर दे फिर इसमें एड़ कर दे सब सबजियां जो भी हमने काटके रखी थी मतर, फुलगोबी तो सबी सबजियों को हमें रफली ही चॉप करना है बिल्कुल पतला नहीं काटना है और साथ में एड़ कर देना है बीटूट जिससे हमारी सबजी का कलर बढ़ियाएगा शिम्ला मिर्च, गाजर, आलू इन सभी सबजीयों को इसमें एड़ कर देना है लास्ट में हमें टमाटर भी इनके साथ ही एड़ कर देना है अब स्वाद अनुसार नमक एड़ कर दे और दो गलास पानी एड़ कर दे अब डकन लगाकर साथ से आठ विसल आने तक इने पकाएं या फिर तब तक जब तक कि सबजीयां अच्छे से गल न जाए तो ये एक important बात है हमें सबजीयां पूरी तरह से गली हुई चाहिए तब भी एकदम street style पावबाजी बनेगी सबजीयां गली होंगी तब हम उसे अच्छे से mash कर पाएंगे और इसलिए ही restaurant और street style पावबाजी में यही फरक होता है उनकी सबजीयां पूरी तरह से mash की हुई रहती है मडलर से भी mash करना है और फिर पावबाजी मैशर से भी अच्छे से mash करना है अक्सर हम जो पावबाजी बाजार से लेकर आते हैं या किसी restaurant में जाकर खाते हैं वो 15-20 मिर्ड में हमें पूरी पावबाजी तयार करके देते हैं तो वो किस तरह से ऐसे करते हैं यह एक trick है जो मैं आपको आगे बताऊंगी तो सबजी वो अच्छे से mash करने के बाद एक कड़ाई लेंगे उसमें तेल और बटर एड़ कर देंगे साथ में दरदरी कुटी हुई अद्रक और लसुन की paste एड़ कर देनी है अब low flame पर इसे बुने जब तक इसका कच्छापन निकले फिर इसमें बड़िया कलर लाने के लिए हम इसमें एड़ करेंगे कश्मीरी लाल मिर्च इसे एड़ करने के बाद हमें artificial कलर यूज करने की ज़रुत बिरकुल नहीं पड़ेगी साथ में हम एड़ कर देंगे हल्दी, धन्या पाउडर और पावबजी मसाला पावबजी मसाला थोड़ी ज़्यादा quantity में एड़ करेंगे अब सभी मसालों को मिक्स करके low flame पर लगबग एक मिनट तक भूनना है अब हमें इसमें mash की हुई सबजियां एड़ कर देनी है सबजियों को मिक्स करने के बाद अगर आपको लगे कि इसे और थोड़ा mash करना है तो फिर से इसे एक से दो मिनट के लिए mash कर दे अगर आपको सबजी थोड़ी गारी लगे तो इसमें थोड़ा सा पानी आड़ कर दे फिर इसमें एड़ कर देना है हरा दनिया और बटर उठेले वाले और रेस्टरॉन वाले इस तरह से सबजी बना कर रख देते हैं और फिर इसे गरम गरम तवे पर सेख लेते हैं तो वो कैसे करना है यह देखिए तवे पर पहले बटर डाल देना है उसमें थोड़ा सा पावबाजी मसाला हरा दनिया एड़ कर देना है और फिर इसमें बाजी एड़ करके बटर के साथ इसे अच्छे से मैश कर देना है अगर आपके पास घर में बड़ा तवा है तो आप ज्यादा कॉंटिटी में भी इसे बटर के साथ सेख सकते हैं पर मेरे पास तो regular वो ही तवा है जो हम घर में यूज़ करते हैं तो मैं इसे थोड़ी क्वांटिटी में ही इसे बनाऊंगी तो हमारी street style पाव बाजी तो तयार है अब हमें पाव को सेखना है तो उसी तवे पर पहले थोड़ा बटर एड़ कर देंगे साथ में थोड़ा सा पाव बाजी मसाला हरा धनिया एड़ करके उसे mix करके पाव को बीच में चीरा लगा कर इस तवे पर सेख लेंगे दोनों तरफ से पाव को अच्छे से सेखने के बाद इसे बाजी के साथ सर्व करें तो देखा ना आपने कितने आसान तरीके से कितने कम समय में हमने ये पाव बाजी बनाई बिल्कुल street style वैसी ही tasty वैसी अच्छे से mash की हुई सबजी अच्छे से butter डालना है हमें और इतनी tasty बनती है कि आप अगर खाना चालू करेंगे तो बस खाते ही जाएंगे 15 मिन में बनने वाली ऐसी tasty पाव बाजी की रेसिपी आपने पहले कभी नहीं दखी होगी तो जितना हो सके अपने friends और family में शेयर करें उनके बहुत काम आएगी वीडियो को like जरूर करें और मेरे चैनल को subscribe करें